हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम सिंथेटिक फाइबर और Plastic के बारे में पढ़ेंगे कि फाइबर्स यानी कि जिनसे कोई भी मटेरियल बनता है वो दो तरह के होते हैं, एक होते हैं नेचुरल फाइबर और दूसरे होते हैं मैन मेड फाइबर। तो जो फाइबर से क्या होता है कि हमारे बहुत सारी ज़रूरतें पूरी होती हैं, जैसे हमें खाने के लिए, कपड़ों के लिए, रहने के लिए, आ, सब चीज़ों के लिए मटेरियल्स की ज़रूरत होती है, कुछ पदार्थों की ज़रूरत होती है। वो पदार्थ जो होते हैं वो फाइबर से बने होते हैं। तो बहुत सारे मटेरियल होते हैं जैसे कि कॉटन है, ऊन है, लकड़ी है, कोयला है। तो ये सब चीज़ें अलग-अलग पर्पज़ से इस्तेमाल की जाती हैं, अलग-अलग काम के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, क्योंकि हमारे पास जो नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं वो लिमिटेड होते हैं और जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती जा रही है तो उतनी ज़्यादा अनुपात में नेचुरल सोर्सेज नहीं बढ़ रहे हैं। तो इसलिए हमें आर्टिफिशियली फाइबर्स को बनाना पड़ता है, जिसको कि हम सिंथेटिक मटेरियल बोलते हैं। तो सिंथेटिक मटेरियल जो होते हैं वो दो या दो से ज़्यादा चीज़ों के केमिकल रिएक्शन से प्राप्त किए जाते हैं। अब हम समझते हैं कि फाइबर्स क्या होते हैं। फाइबर एक तरह का बच्चों धागा होता है जो कि बहुत मजबूत और फ्लेक्सिबल होता है, जो कि कपड़े बनाने के लिए, जाल बनाने के लिए, रस्सियाँ आदि बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फाइबर दो तरह के होते हैं, नेचुरल और सिंथेटिक फाइबर। तो नेचुरल फाइबर वो होते हैं जो हमें प्लांट्स या एनिमल से मिलते हैं, और Synthetic Fibers वो होते हैं जो कि हमें आर्टिफिशियली बनाए जाते हैं। मॉलिक्यूल्स को कंबाइंड करके वो आर्टिफिशियली Synthetic Fibers बनाए जाते हैं। एक मॉलिक्यूल से जो साधारण मॉलिक्यूल से बने हुए फाइबर्स होते हैं उन्हें मोनोमर्स कहते हैं, और जब कई सारे मोनोमर्स आपस में जुड़कर कोई फाइबर बनाते हैं उसे पॉलीमर्स कहते हैं। और Synthetic Fibers जो होते हैं वो सिंपल मॉलिक्यूल के पॉलीमराइजेशन उसको बोला जाता है। अब हम कुछ Synthetic Fibers के बारे में पढ़ेंगे इस लेसन में। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं रेयॉन के बारे में। तो रेयॉन जो है वो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला Synthetic फाइबर है आज की डेट में, क्योंकि ये जो होता है ये सेलुलोज के से नेचुरली प्राप्त किया जाता है। तो नेचुरल फाइबर क्योंकि सेलुलोज की ज़रूरत होती है रेयॉन बनाने के लिए, इसलिए इसे हम रीजनरेटेड सेलुलोज भी कहते हैं। अब हम सिल्क के बारे में पढ़ते हैं कि सिल्क जो होता है वो भी एक नेचुरल फाइबर है, बहुत ही प्यारा सॉफ्ट मटेरियल होता है जो कि बहुत ही महँगा होता है, और सिल्क के बहुत सारी साड़ियाँ और कॉस्टली कपड़े बनाए जाते हैं। तो सिल्क जो होता है वो रियॉन जो होता है वो आर्टिफिशियली सिल्क भी उसको बोलते हैं। रियॉन भी सिल्क की तरह का ही होता है। रियॉन को हम आर्टिफिशियली सिल्क बोलते हैं। रियॉन जो होता है वो वुड के पल्प यानी कि जो लकड़ी का गूदा होता है उससे बनाया जाता है, और उसको पहले अल्कलाइन सॉल्यूशन में घोला जाता है और उसके बाद उसमें से उसके जो छोटे-छोटे छेद होते हैं उनमें से वो फाइबर्स निकलते हैं, और वो फिर हार्ड होकर सल्फ्यूरिक एसिड में उसको डुबाया जाता है और फिर धागे के जैसे बुन कर के कपड़ा बुना जाता है। तो इस तरह से रियॉन को रीजनरेटेड फाइबर बोलते हैं, क्योंकि इसके जो ओरिजिनल रॉ मटेरियल होता है वो सेलुलोज होता है, उसको फिर से बनाया जाता है। अब हम पढ़ते हैं you rayon के यूज़ क्या क्या होते हैं। रियोन जो होता है वो साड़ी बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, बहुत सारे एप्रिन, कैप्स वगैरह बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और उससे बहुत सारे कारपेट आदि चीज़ें बनाई जाती हैं, दरी वगैरह बनाई जाती हैं। अब टायर बनाए जाते हैं। अब हम नायलॉन की जो इन्वेंशन हुई, नायलॉन जो है वो किस तरह से बनाया गया, तो सबसे पहले 1931 में कोयले, पानी और हवा के प्रेजेंस में नायलॉन को बनाया गया। ये सबसे पहला मैन मेड फाइबर है। नायलॉन जो होता है वो बहुत ज़्यादा इलास्टिक होता है, उसको खींच सकते हैं रबर की तरह। तो केमिकल रिएक्शन की जाती है नायलॉन को बनाने के लिए अलग अलग बहुत हाई टेम्परेचर पर मशीन से, और फिर मॉल्ट पिघला हुआ सेमी लिक्विड नायलॉन को स्पिंटर के थ्रू नायलॉन का बहुत पतला धागा बनाया जाता है और फिर उससे कपड़े बनाए जाते हैं। अब हम देखते हैं कि नायलॉन का यूज़ क्या क्या होता है। नायलॉन जो होता है वो मछलियों का पकड़ने के लिए जो जाल होते हैं और जो ऊपर चढ़ने के लिए रस्सियाँ होती हैं, ये सब चीज़ टूथब्रश बनाने के लिए, सब चीज़ों के लिए यूज़ किया जाता है। और जो टेक्सटाइल में भी नायलॉन का यूज़ किया जाता है। नायलॉन के जो कपड़े होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं, हल्के होते हैं, मतलब ज़्यादा समय तक चलते हैं और उनमें सिलवटें भी नहीं पड़ती हैं, आसानी से वो धुल जाते, सूख जाते हैं और उनमें कीड़े वगैरह भी इजीली नहीं पकड़ते हैं। अब हम पढ़ते हैं पॉलिस्टर के बारे में। अगला सिंथेटिक मटेरियल है पॉलिस्टर। पॉलिस्टर भी एक सिंथेटिक फाइबर होता है, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है पॉलीमर ऑफ ईस्टर। तो ये भी एक केमिकल रिएक्शन होता है जिसके फल से आ, उसकी स्मेल आती है। तो there are different variety, बहुत सारी वैरायटी होती है पॉलिस्टर की। सबसे पहले टेरिलीन होती है, पीटी यानी कि पॉलीथीन टेरिफलेट होती है। तो इस तरह से पॉलिस्टर के बहुत सारे वैरायटी होती हैं। अब हम पॉलिस्टर के यूजेस के बारे में पढ़ते हैं। पॉलिस्टर कहाँ कहाँ यूज़ किए जाते हैं। ड्रेस मटेरियल बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि शर्ट, साड़ी। और पॉलिस्टर से पॉलिस्टर जो होता है मैन मेड फाइबर होता है और इसको इसमें सलवटें नहीं पड़ती हैं। जैसे कि पॉलीकॉट एक मटेरियल है जो कि पॉलिस्टर और कॉटन को मिला करके बनाया जाता है। तो सिम इसी तरह से पॉलीवूल एक मटेरियल है जो कि पॉलिस्टर और वूल को मिलाकर बनाया जाता है। पॉलिस्टर को तकिया भरने के लिए भी यूज़ किया जाता है, कपड़ा बनाने के लिए। तो इस तरह से पॉलिस्टर के बहुत सारे यूज़ होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट सिंथेटिक मटेरियल होता है एक्रेलिक। एक्रेलिक क्या होता है, ये भी एक सिंथेटिक फाइबर होता है जिसमें कि वूल की प्रॉपर्टी होती है, ऊन की प्रॉपर्टी होती है, बहुत लाइट वेट होता है, सॉफ्ट होता है और गर्म होता है, जैसे कि ऊन होती है। तो इसको भी बहुत अच्छी तरह से इसमें भी सिलवटें वगैरह नहीं पड़ती हैं, इसको सुखा करके कलर करके इससे कपड़े बनाए जाते हैं या सस्ती किस्म की ऊन बनाई जाती है। इसके बाद हम पढ़ते हैं स्पैंडेक्स के बारे में। ये एक, जिसको हम लाइक्रा के नाम से भी जानते हैं। तो लाइक्रा भी एक सिंथेटिक पॉलीमरिक फाइबर है जो कि उसको हम खिंचाव हो सकता है, उसमें इलास्टिसिटी होती है, स्ट्रेच कर सकते हैं बहुत ज़्यादा और फिर वापस से वो अपनी पहले वाली शेप में आ जाता है। तो इस तरह के कपड़े ज़्यादातर स्विमिंग कॉस्ट्यूम बनाने के लिए, अंडरगारमेंट या शर्ट आदि बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं। इसके बाद Synthetic फाइबर के फ़ायदों के बारे में पढ़ते हैं। Synthetic फाइबर जो होते हैं उनकी बहुत ही टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है, मतलब कि इस उनकी इस प्रॉपर्टी की वजह से वो टूटते नहीं हैं अगर उन पर ज़्यादा लोड डाल दिया जाए तो। इसके अलावा जो फाइबर्स Synthetic फाइबर होते हैं उनमें इलास्टिसिटी बहुत ज़्यादा होती है, वो खींच उनको खींच सकते हैं और वापस से वो अपनी पुरानी कंडीशन में आ जाते हैं, पुरानी पोजीशन में आ जाते हैं। फैब्रिक्स जो Synthetic फैब्रिक हो, फाइबर होते हैं वो पॉलिस्टर और नायलॉन, उनको मेंटेन करना आसान होता है क्योंकि वो इजीली फोल्ड उनमें हो जाते हैं और धुलने पर वो आसानी से जल्दी से सूख जाते हैं। इसके अलावा Synthetic फाइबर जो होते हैं वो आ, खेती के फसल वगैरह से उन सब चीज़ों से अलग होते हैं, उन पर उसका कोई असर नहीं होता है। और ये जो फाइबर होते हैं ये केमिकल्स के एक्शन से बनते हैं, इनमें मॉइस्चर, बैक्टीरिया वगैरह का कोई रोल नहीं होता है। तो इस तरह से ये सस्ते होते हैं नेचुरल फाइबर की तुलना में। इसके बाद अब हम Synthetic फाइबर के डिसएडवांटेज यानी कि नुकसान के नुकसान के बारे में पढ़ते हैं। ये बहुत ही डिज़ास्टर होता है क्योंकि ये जो फैब्रिक जब ये पिघलता है तो बॉडी के जिस अगर किसी आग लगने की वजह से या किसी दुर्घटना की वजह से ये फैब्रिक अगर जलता है तो ये पहनने वाले के शरीर पर चिपक जाता है और उसकी वजह से उसको एलर्जी भी हो सकती है। अब हम पढ़ते हैं पॉलीमराइजेशन क्या होता है। पॉलीमराइजेशन होता है बच्चों जब कोई एक मॉलिक्यूल वाला फाइबर होता है उसको मोनोमर बोलते हैं, और जब इस एक जैसे मोनोमर्स को मोनोमर्स को एक साथ कंबाइन करके हम एक पॉलीमर बनाते हैं उसको हम पॉलीमराइजेशन कहते हैं। तो जैसे कि पॉलीमराइजेशन जो होते हैं वो बहुत तरह के होते हैं, एडिशन पॉलीमराइजेशन, कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन। इसके बाद हम Plastic पढ़ते हैं। Plastic क्या होता है? Plastic भी एक मैन मेड मटेरियल है। इसमें भी चीज़ों को गर्म किया जाता है उसको शेप देने के लिए इस मटेरियल को। तो इस तरह से अभी जब इस युग में Plastic का यूज़ होने लगा तो इसे स्टोन पत्थर युग की तुलना में इसको Plastic युग भी बोलते हैं, क्योंकि Plastic जो होती है उसने लकड़ी, ग्लास, कपड़ा इन सब की जगह ले ली है और इससे बहुत सारे खिलौने, कुर्सियाँ वगैरह बहुत सारी चीज़ बनने लगी हैं। Bottles, raincoat, toothbrush, hair brush, बहुत सारी चीज़ें Plastic से आज के यूज़ की बनने लगी हैं। तो इसलिए इस युग को Plastic युग के नाम से भी जाना जाता है। अब हम Plastic के कुछ यूजेस के बारे में पढ़ते हैं कि Plastic से आजकल हम किस किस चीज़ में इस्तेमाल कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो हमारा टूथब्रश होता है जिससे हम अपने दांत साफ़ करते हैं वो Plastic से बना होता है। उसके बाद बच्चों को खेलने के लिए बहुत सारे खिलौने Plastic से बने होते हैं।
Plastic से बहुत सारे बर्तन बने होते हैं जिससे कि डिब्बे बने होते हैं जिसमें हम अपने खाने का सामान रखते हैं और साइकिल, एरोप्लेन, कार और बहुत सारे बिजली के सामान, इक्विपमेंट्स, बहुत सारी चीज़ें आज के यूज़ की plastic से बनी होती हैं। तो इस तरह से अब हम पढ़ते हैं कि plastic कितनी तरह की होती है। Plastic दो तरह की होती है, थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग Plastic. तो सबसे पहले थर्मोप्लास्टिक जो होती है वो सॉफ्ट होती है और ज़्यादा फ्लेक्सिबल होती है थर्मोसेट की तुलना में। अब ये जो प्लास्टिक्स होती हैं इनके बारे में हम पढ़ते हैं सबसे पहले थर्मोप्लास्टिक के बारे में। जो पॉलीमर्स गर्म करने पर उनको माउल्ड कर सकते हैं, दूसरी शेप में ढाल सकते हैं और उन उन उनसे क्या क्या चीज़ें बनाई जा सकती हैं, जैसे डिस्क बना सकते हैं, शूज़, जूते बना सकते हैं, हैंड बैग, खिलौने, कंघे, ईयर ग्रिल, ड्रेन पाइप, ये सब चीज़ें इससे बनाई जाती हैं। इसको हम पॉली पॉली थर्मोप्लास्टिक्स बोलते हैं। तो ये अक्सर इनको लो टेम्परेचर पर पिघलाया जाता है और पिघलने से इनको कोई डैमेज नहीं हो और वो दोबारा हार्ड हो जाते हैं और उसको फिर ठंडा किया जाता है। तो इस तरह से इनके पिघलाने और कूल करने को जो plastic होता है उस, उसको बहुत बार किया जा सकता है। और नायलॉन और पॉलीथीन, इनमें पॉलीस्टीरीन होता है और पॉलीविनाइल क्लोराइड होता है, पीवीसी, पॉलीविनाइल फ्लूरोएथिलीन होता है जिसे पीटीएफई बोलते हैं, जिसको हम टेफ्लॉन के नाम से भी जानते हैं। तो इस तरह से थर्मोप्लास्टिक्स में कुछ करेक्टरिस्टिक होती हैं, जैसे उनको आसानी से खींच सकते हैं, वो बहुत ही सॉफ्ट हो जाते हैं गर्म करने पर, फ्लेक्सिबल होते हैं और उनको गर्म करके किसी दूसरे ढांचे में ढाल सकते हैं। अब हम पढ़ते हैं थर्मोसेटिंग Plastic के बारे में। थर्मोसेटिंग Plastic जो होते हैं उनकी शेप को गर्म करने से चेंज नहीं किया जा सकता, उससे उनको सॉफ्ट नहीं किया जा सकता गर्म होने पर। तो थर्मोसेटिंग Plastic जो होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, जैसे बैकेलाइट होता है, इपॉक्सी रेजिन होता है, इनसे कौन-कौन सी चीज़ें बनी होती हैं, जैसे हम बिजली के बोर्ड, स्विचेस वगैरह बनाते हैं, उनको गर्म करने पर भी पिघलाया नहीं जा सकता। जैसे कि किचन के सामान, फैब्रिक्स जो होते हैं, तार को रजिस्ट से बचाने के लिए कि तार में आग नहीं पकड़े, वो जो मटेरियल बना होता है वो इस plastic का बना होता है। ये बहुत ही हार्ड होते हैं और रिजिड होते हैं, इनको गर्म करने पर सॉफ्ट नहीं किया जा सकता, इनको एक ढांचे से दूसरे ढांचे में नहीं परिवर्तन कर सकते और ये गर्म करने पर जल जाते हैं। तो इस तरह से ये होते हैं थर्मोसेट Plastic. इसके बाद हम पॉलीथिलीन के बारे में पढ़ते हैं। इसका नाम एक्चुअली पॉली इथिलीन या एथीन होता है, जिसको सी एच बोलते हैं। ये ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट इंडस्ट्रियल पॉलीमर है, इसका इंडस्ट्रीज़ में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ये ट्रांसलूसेंट होता है, वाइट कलर का होता है और थर्मोप्लास्टिक, वैक्सी थर्मोप्लास्टिक होता है।
ये लो डेंसिटी पॉलीथीन होता है जिसको कि हाई प्रेशर पर पॉलीमराइजेशन करके हाई डेंसिटी पॉलीथीन बनाई जाती है। इस तरह से बैकेलाइट होता है। बैकेलाइट भी एक दूसरा एग्जाम्पल है थर्मोसेट Plastic का, जिसको कि, जो कि बिजली का पुअर कंडक्टर होता है। ये बिजली इसके अंदर से पास नहीं हो सकती है, इसलिए इससे बहुत सारे बिजली के स्विच, हैंडल और बर्तन बनाए जाते हैं। मेलामाइन भी एक मटेरियल होता है थर्मोसेट Plastic का, तो ये कि फर्श के लिए बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद दो चीज़ें होती हैं, कुछ मटेरियल होते हैं जो कि डिकम्पोज हो जाते हैं, उन्हें बायोडिग्रेडेबल बोलते हैं, और जो डिकम्पोज नहीं होते हैं उन्हें नॉन डी नॉन बायोडिग्रेडेबल बोलते हैं। तो इस तरह से कुछ प्लास्टिक्स जो होती हैं उन्हें डिकम्पोज होने के लिए बहुत ज़्यादा समय लगता है, बहुत ज़्यादा साल लग जाते हैं। ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली नहीं होते हैं, इसलिए ये वातावरण में प्रदूषण फैलाते हैं। इसलिए आजकल सिंथेटिक मटेरियल जो होते हैं इनको जलाने पर ये पूरी तरह से जलने में टाइम लेते हैं और इनकी जो गंध होती है उससे हमारा वातावरण दूषित हो जाता है और वो एयर पोल्यूशन को बढ़ाता है। तो इसलिए हमें Plastic यूज़ करने से बचना चाहिए, क्यों और हमें कॉटन या जूट के बने हुए बैग्स को यूज़ करना चाहिए, क्योंकि ये बायोडिग्रेडेबल होते हैं, अर्थात जल्दी से ये डिस्पोज हो जाते हैं, डिकम्पोज हो जाते हैं। तो पैरा हमें अपने घर में इस तरह की प्रैक्टिस करनी चाहिए कि हम Plastic का कम से कम यूज़ करें, Plastic के बने बैग्स का, या क्योंकि Plastic को रिसाइकिल, Plastic का जो वेस्ट होता है उसको रिसाइकिल करना ज़्यादा बेटर होता है। तो इस तरह से हमें उन चीज़ों की लिस्ट बनानी चाहिए जिनको हम रिसाइकिल कर सकते हैं। जैसे हमें फोर आर्स का पालन करना चाहिए सिद्धांत का, रिड्यूस, रीयूज़, रिसाइकिल और रिकवर। हमें अपने अंदर ये हैबिट्स पैदा करनी हैबिट्स पैदा करनी चाहिए जिससे कि हम इन्वायरमेंट फ्रेंडली बिहेवियर अपना सकें। हमें अपने जो जानवरों का कूड़ा कचरा होता है उसको एक ड्रम में रखना चाहिए और कूड़े को इधर उधर नहीं फैलना चाहिए, ताकि घरों में जो पॉलीथीन बैग हैं या खाने के रैपर होते हैं उनको वो जानवर उसको नहीं खाएँ और वो बीमार पड़ सकते हैं। Plastic मटेरियल को हमें, क्योंकि वो जानवरों के लिए उनकी ब्रीदिंग प्रॉब्लम कर सकता है और बहुत सारी पेट में दिक्कत कर सकता है, इससे उनकी डेथ भी हो सकती है। इसलिए हमें इस चीज़ में लापरवाही नहीं रखनी चाहिए कि चिप्स के रैपर, बिस्किट के रैपर, उन सब चीज़ों को हमें प्रॉपरली प्लेस करना चाहिए और कॉटन का कैरी बैग लेना चाहिए, पेपर का कैरी बैग लेना चाहिए बजाय Plastic के बैग के। तो इस तरह से Plastic मटेरियल का यूज़ कम से कम करना चाहिए और स्टील के लंच बॉक्स इस्तेमाल करने चाहिए खाने रखने के लिए। तो अब हम यहाँ पर एक लिस्ट है जिसको कि वेस्ट मटेरियल, किस वेस्ट मटेरियल को हम आ, किस नेचुरल मटेरियल बनने में कितना सप्ताह लगता है। जैसे सब्जियों के छिलके, फलों के छिलके होते हैं, उन्हें एक से दो हफ़्ते में वो डिस्पोज हो जाते हैं मिट्टी के अंदर। कागज़ दस से तीस दिन में होता है। कॉटन का कपड़ा दो से पाँच महीने लगते हैं। वुलन आइटम, सर्दियों के कपड़ों को डिस्पोजल ऑफ़ होने में लगभग एक साल लग जाता है। टीन, एल्यूमिनियम या जो दूसरे मेटल्स होते हैं उन्हें सौ से पाँच सौ साल लग जाते हैं। और Plastic बैग को वो क्योंकि नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं, वो डिकम्पोज नहीं होते हैं। कोई भी मेटल्स हैं जैसे टिन, एल्यूमिनियम या दूसरे कोई भी मेटल और Plastic बैग होते हैं, ये नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं, ये डिकम्पोज नहीं होते हैं। तो इस तरह से हमने पढ़ा Synthetic फाइबर के बारे में और मटेरियल्स के, प्लास्टिक्स के बारे में। I hope आपको समझ आया होगा। Thank you.